फूट शुड बी ओव मेडिसिन एंड किचिन शुड बी ओफ फार्मसी खाना ऐसा होना चाहिए जो आपके शरीड को पोशन के साथ साथ एनर्जी भी दे जिसे बैलेंस डायट कहते हैं माइक्रो नूट्रियंस, माइक्रो नुट्रियंस, fiber, protein, carbohydrate, सब कुछ होना चाहिए जो फूट बैलेंस हो उसे बैलेंस डायट कहते हैं अब आपनी ये तो जान लिया कि बैलेंस डायट क्या है जान लेते हैं कि बैलेंस डायट कैसे किया जाता है अगर आप अपने डेली रूटीन के अंदर ये छोटे-छोटे सीट्स शामिल कर दे हो, तो आपको सेहत के साथ साथ एनर्जी भी मिलती है अपने डेली रूटीन में होल ग्रेंस जैसे कीनुवा, ब्राउन राइस, ओर्स को शामिल करें पॉल्सिस अपनी डाइट में शामिल करना बिल्फिल भी न भूले नमबर थ्री, प्रोबाटिक से भरे फूट का अपने डेली रूटीन में सेवन करें अपनी गट हैल्ट को मजबूत बनाएं और अपनी डाइट का खाया जगे नमबर फोर, हमारे इंडियन कीचन हर्ब्स एंड स्पाइसिस को अपनी डाइट में शामिल करना ना बूले जैसे कि टामरी, क्लाउब्स, सिनमोन ये सारे एमिरिटी बूस्टर है तो इसे अपनी डाइट में शामिल करें नमबर पाच, हमारे इंडियन फाइबर जैसे कि स्पनाच, कोरिय, मेंच, सलारी ये सारे फाइबर है जो अपनी डाइट में शामिल करें नमबर सिक्स, अपने डेली रूटीन के अंदर फ्रूट्स का डेली यूज करें अपनी डाइट में बैलेंस डाइट को शामिल करें और अपने आपको फिट रखें